हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी आप सभी का मेरे चनल में स्वागत है और अभी यहाँ पर बिल्कुल सुभा का टैम हो गया है मैंने अभी तक कुछ भी काम नहीं किया है वस अभी मैं अभी अभी अपने कामों पर लगी हूँ तो बच्चे हैं कि उठ गया है अपना जो काम स्टार्ट हुआ है यह मेरा डेली का मौनिंग रूटीन है जो कि मैं करती हूँ अगर बैड़ सीट मुझे चेंज नहीं करना होता है तो फिर वी मैं उसे अच्छे से जार कर और सही से लगा देती हूँ तो आज यह वाली बैड़ सीट में बिचा रही हूँ और मेरे पा दो वेड़सित मेरे पास थे पहले से एक वाला था और एक ब्लैक कलर operators गस्मेन बड़े वड़े फ्लावर्स थे और बाहर वाले रूम के लिए मेरे पास दो थे तर एक खराब वहां पर सिंगल वेड्ड की वैड़ सीट लगती है तो अब में क्या करती उस में डबल प्रक लगा देती हूं उससे क्या होता है कि चारों तरफ से हो जाता है और सिंगल वाली मेरे पास पहले थी तो चोटी हो जाती थी और बिना तक्या के कवर वाली थी मैचिंग तो इसलिए नहीं लें अप सब कूछ रहे। के बारे में तो इसलिए मैं यहाइप री आपको बता दे रही हूं और अब जैसे कि मैं कंगी से कल रही हूं बहुत अच्छे से कंगी से दब जाता है वरना उंगली यह जल्दी भी किन इसे बाद बस अभी मैं यहां पर थोड़ी सी सफाई कर रही हूं और यह जो ड्रेसिंग टेबल की हालत होती पर डे ऐसे ही हो जाता है मेरे घर पर ही नहीं सभी के घर में ऐसे होता होगा क्योंकि बच्चे वाले घर पर तो ज़्यादा होता होगा इसलिए मैं पर ड्रेसिंग टेवल के उपर जादा चीज नहीं रखती जो चीजप जरारी होती है जो एकदम रगूलर यूज होती है बहुत बाहर यूज्च होती है वही सियवे बाहर रखती हूं वर नहीं ही तो सस्राइब सहए मेरा मिनी कंगी और पावडर का डबा और उसके बाद मैं अभ डिस्टिंग कर रही हूं। ऑर जाड़ मैंने पहले लगा दिया था उसके में ये सब काम कर रही हूं। और यह बस थ्वासा में जार देती हूं यह जो मेरे हाथ में आप देख रहे हो इससे बहुत अच्छी से हो जाती है अगर हम दो दिन भी इससे डश्टिंग करेंगे और फिर एक बार इससे वास करेंगे तो भी यह बहुत अच्छा है इससे मतलब कपड़े क्या होते हैं वह से क्या है कि जार देने से इस कपड़े में रहता नहीं है और अच्छी से डश्टिंग हो जाती है बिल्कुल कपड़े से भी अच्छा क्योंकि यह इसका जो है इसके अंदर मुस्फ्ट वाला वह अच्छे से कौने-कौने तक साफ कर देता है इस वाज़े से मैं कह रही थी और अभी बस टेवी अगेरा टेवल का मैंने रस्टिंग कर दिया है उसके बाद यहाँ पर मैं आ गई हूँ जहाँ पर मेरे बच्छों के बेग रहते हैं और कौपी किताब वाला यहाँ पर तो रोज अच्छे से इसको अच्छे से रखना ही पड़ेगा हम सभी को क्योंकि क्या होता है कि बच्छे जैसे तेसे रख देते हैं और बार बार बच्छे अभी जैसे पढ़ाई करते हैं तो फिर अभी छोटे हैं तो मुझे यह सब देखना पड़ता है और उसके बाद बस अभी पोच्छा लगाने का टैम हो गया है तो मैं सभी के सभी घर में पोच्छ तो मैं उस टेम मॉप का यूज करती हूं और जिस टेम मुझे जादा जल्दी नहीं है सिर्फ घर के काम ही करने मुझे तो उस टेम में बैठके ही जादा तर पोछा लगाती हूं और मतलब की बस यह मेरा आदत है इस वज़े से तो यहां पर आज में बाहर मुझे धोना नहीं दूप निकला हुआ था तो आफ़ दूप दूप निकला हुआ था तो यह जादा गंदा हरु लगात देजलिए तो इसलिए जादर दौना पशंद करती हूं और उसके बाद बस अभी यहां पर धूप निकला हुआ तो अभी मैंने यहां पर यहां पर डाल दिया था एक दिन पहले मैंने वास किया था तो आधे टाइम के बाद भी बारी सोने लगी तो मैंने सुचा कि आज एक बार और धूब दिखा देती हूं जब तक धूब रहती है तो बस मैंने यह पर अभी इसे बिछा दिया है और पै में तो फिर दोनों के कपड़े औगेरा भी मैंने ले लिए गंदे और उसके बाद ऐसे ही मेरा सुभा का मौनिंग रूटीन होता है ऐसे होता है तो ऐसा अपने काम नप्टाती हूं जल्दी से और उसके बाद फिर नास्ता गेरा हमारा हलका फुलका होता है इसकुल जाते थे तो बहुत ज्यादा अलग रूटीन होता था और अभी नहीं जाते हैं तो सारे काम अराम से होते हैं तो बस इसी की अराम भी है एक तरह से देखा जाए तो क्योंकि कहीं जलबाजी नहीं है और अभी मैंने जैसी कहा था कि धूप बहुत अच्छी निकली थी लेकिन फिर कुछी दिर बाद मैंने नहाया उसके बाद यहां पर धो दिया था मैंने क्योंकि ग्यहूं सुखा ही हुआ था तो थोड़ सही बस उसमें धू कर फिर कपड़े भी मैंने वास कर लिये सारे और मुझे लग रहा था कि बारी सोगा लेकिन फिर बाद में हलकी फुलकी होती है बुंदा बुंदी तो फिर वह बात रुप जाती है तो मैं कपड़े वही पर रहने देती हूं उसके बाद अभी में किचन में आ गई हूं और बहुत ही ज़्यादा स्वादिश लगती है इसे पकने में बिल्कुल भी टैमनी लगता है मैंने यहां पर थोड़ा सा तील डाल कर और केला को थोड़ी तेर के लिए फ्राय कर रही हूं तीन दो तीन मिनट के लिए और अच्छे से जब फ्राय हो जाएगा तो अपने पता और चल जाता है यह तोछे से सुख जाते हैं और फ्रार खोटि शसे कर लिकालर to MA Image केला थे ज़ादा केला नहीं थे और यह जुका टुरी है की घम हरी मिर्श मैंने इने काली है 상़ of कि Mirs लिया है क pessimist कि चार पांच दाने सेथ कल्यं मिर्श के और लेसुन बैक्र उसके बाद मैंने तयार हो गया है और बस अब जो केला मैंने रखे थे थोड़ी से भून कर तो यह जो मसाले हैं अब देख सकते हो कितनी अच्छी इसमें ग्रेवी बन गई है उसके बाद बस केला को में डाल दूंगी और केला तो ऐसे जादा पकाने नहीं लगता है मतलब पकी जाता है भूनत है हरी मिर्श डाल कर तो अच्छा लग रहा था खाने में बहुत ज्यादा स्वादिश लग रहा था तो बस अभी मैंने इसे दो मिनट इसे ढख दिया था और ज्यादा में अगर पकाऊंगी तो फिर तूटने लगेंगे और अब इस सबजी पूरा अच्छा बन गया है तो अब मैं इस गैस को बन कर दूँगे उसके बाद बस यहाँ पर मैंने कुछ डब्बे हो गिरा धोय थे जैसे कि जो चीज खाली हो जाती है जैसे तेल का डब्बा है यह मेरा खाली हो गया था तो मैंने इसे वास कर दिया और यह स्टील वाला है तो बहुत अच्छा इसे हम और उसके बाद दाल का डब्बा दाल खतम हो गई थी नमक का डब्बा और यह जो मसाल दानी है उसमें से एक जो कटोरी है वो खाली था तो उससे और बड़ा वाला कटोरी मैंने वास कर दिया है और उसके बाद पानी गिरने के लिए फिर मैंने ऐसे उल्टे करके रग दिय ताकि इसमें से एक बूंदी पानी ना रहे और उसके बाद अभी में थ्वाग बहुत अगर पानी भी होगा डबो के अंदर तो मैं कपड़े से कॉटन के कपड़े से इसे पोछ लेती हूं उसके बाद इसमें दाल अगेरा भर के रख दूंगी और नमक अगेरा तो यहां पर यह होता है न कि जब हमारी डबे खाली हो जाते है तो उसी टाइम हमें धो लेने चाहिए इससे क्या होता है कि ज़्यादा मैल भी ने जमती है धककन वगिरा में और हमारा किचन भी साफ साफ रहता है और जब हम कभी एक मेने में डीप क्लीनिंग करते हैं तो उस समय जो आप मुझे कमेंट करते हो जैसे कि मैं मीसू हौल अभी बहुत जादा कर रही हूं तो बस मैं उसे के बारे हम बताना चाहती हूं कि मीसू से जो मीसो ब्रांड है यह हमें क्या होता है कि हम सभी यूटूबर्स को रिव्यू करने के लिए प्रोड़क्ट भेजते हैं उनमें से हम चाहे तो रख भी सकते हैं और जो चीज पसंद आ जाती है तो वो हम रख लेते हैं लेकिन फिर कुछ जो महगी चीजे होती है किसी को पसं समझती हूं और आप सब मुझे अच्छी एडवाइस देते हो तो मुझे बिल्कुल ही बुरा नहीं लगता है लेकिन फिर भी कुछ लोग कहते हैं कि मीसो मीसो ज्यादा अभी यह कुछ दी दिन चलेगा बस यह लाश्ट मन्त है बस आप सभी से में हाँ जोड़के यह रिक लोग बाहर ही बैटके खा रहे हैं तो मैंने जो बाते आप सभी से कहा है प्लीज उसको थोड़ा से समझने का कोजिस किजिएगा और आप सब सोचोगे कि मैं इतनी सफाई क्यों देती हूं यह सफाई नहीं है मतलब कि कुछ बाते होती है जो कि आप सब को जानना जरूरी ह होता है और अगर अगर मैं उस बात को के लिए ना करू तो फिर होता है कि आगे बात बढ़ती जाती है वो खतम ही नहीं होती है इसलिए मैं सुचती हूं कि जो जी मुझे बतानी है वो में बता दीती हूं साइद उस चीज से जो हुआ कुछ सोचते हैं सैद उससे मतलब कि वो मेरे बारे में ना सोचे और जैसे कि मैंने बताया ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप सब सोचते हो या फिर सिर्फ कुछ ही लोग सोचते हैं और जितने बार मुझे इस बात को किलियर करना पड़े उतने बार मैं इस बात को किलियर करूँगे क्योंकि मैंने चाहती हूँ कि बस कुछ चीज़ों होती है कि तो वो सब आप प्लीज समझने के कोशिश किजिएगा तो इस वीडियो को मैं ही पर एंड करती हूँ हम फिर मिलेंगे अच्छे से नए वीडियो के साथ